जनता का जनता के लिए जनता के द्वारा शासन यानि जनता जिसमें जनता दर्शकों यानि आप और हम मिलकर अपने लिए शासक का चुनाव करते हैं और जब बात चुनाव की आती है तो यह जानना बहुत जरूरी हो जाता है कि चुनावी पक्रिया का संचालन कौन-कौन लोग और कैसे-कैसे करते ह मतदाता के रूप में आपके हमारे कौन-कौन से अधिकार हैं इनी सवालों के जवाब आज हम जानेंगे और विशिशक्य के रूप में आज हमारे साथ स्टूडियो में मौझूद है शुरीमती शालिनी चेतल जी जिलाधी उपचिला निर्वाचन अधिकारी आत्म विश् और ज्यान से परिपून करतवे निश्टा के साथ अपनी जम्मेदारियों को निभाने वाली शालिनी शी आपका स्वागत है सबसे पहले हम बातचीत का सिलसले का आगास करेंगे और जानेंगे कि चुनावी प्रक्रिया की शुरुआत कैसे होती है देखिए आक्चुली जै होगा लेकिन अगर हम जिला निर्वाचन कारयाले की बात करें चुनाव से जुड़े हो जितने भी अधिकारी हैं उनकी बात करें तो हमारे लिए चुनाव की प्रक्रिया एनाउंस्मेंट से उद्गोशना से कम से कम भी दो से तीन महीने पहले प्रारम हो जाती है क्यूंकि हमने ऐसी तैयारियां करनी होती हैं जिनके द्वारा हम बहुत ही अच्छे डंग से बहुत ही फ्री एंड फेयर एलेक्शन को हम करवा पाएं जैसे कि हमारे जितने भी एमप्लॉईज यूज होंगे चुनाव के लिए जो भी पोलिंग पार्टी बूत पर जाकर के जो वाजा है उस वहां पर अगर नागरिक को थोड़ी देर वेट करना पड़ता है वोटर को तो क्या उसके बैटने की विवस्ता है शेड है क्योंकि गर्मियों में चुनाव होते हैं तो यह भी एक बहुत बड़ी समस्या हो जाती है अगर वहां पर शेड नहों इसी तरह से क् बहुत सारी चीजें हैं जो कि एक चुनाव को सफल चुनाव बनाने में बहुत कारगर साबित होती हैं और उसके लिए तैयारी हम कम से कम भी तीन माह पहले ही प्रारंब कर देते हैं या इसी बहुत सी चोटी चोटी बाते हैं जो हम एक मदाता के रूप में अक्सर नोटी नहीं करते हैं उसके तैयारी आप महीनों पहले शुड़ो करते हैं जी बिल्कुल मदाता के लिए सिरफ बूत एक इंपॉर्टन चीज होती है और उसका मदाता सूची में नाम होना जरूरी है लेकिन जो चुनाव करवाने वाले अधिकारी हैं या जो हम कहें कि चुनाव आ आपने तो आपने जिसे जिक्र किया कि बहुत से लोग इस प्रक्रिया में इंवाल्व रहते हैं तो किन-किन सर पर किस-किस तरह के अधिकारी अपने इस भूमिका को अंजाम देते हैं देखिए पिछले लगबग दो वर्षों से चुनाव आयोग का यह कारे करम चल रहा है कि जहां भी जिस भी राज्य में चुनाव होते हैं वहां पर जो डारेक्ली रिस्पॉंसिबल हैं चुनाव के लिए यानि रिटर्निंग ऑफिसर और उनके असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर उनकी ट्रेनिंग जो है वो सबसे पहले करवाई जाती है यह ट्रेनिंग और क्या duties हैं और उसके बाद में जो है दूसरा जो पहला तो step यह है कि सब की training होती है इसी तरह से जो लोकसभा के चुनाव होने वाले हैं उसमें भी जितने भी जिला निर्वाचन अधिकारी हैं पूरे देश की जितनी भी parliamentary constituency है उन सब की भी training election commission जो है वो करवा रहा है इसके लिए वहाँ पर institute है वहाँ पर training sessions चलते हैं जैसे हमारे हर्याना के जितने भी डियोज हैं जिला निर्वाचन अधिकारी हैं वो सब अपनी training करके आए हैं और उस training के बाद में आकर के वो field में अपना कार्या प्रारंब करते हैं training इसलिए भी जरूरी हो जाती है कि उनको जो उसके पास हतियार होना चाहिए तो training वे एक तरह से हतियार है अधिकारियों के लिए फिर उसी तरीके से जब ये training लेकर के आते हैं उसके बाद में इसी तरह की training हम अपने assembly level पर कराते हैं जितने भी हमारे EVM की तैयारी करनी यानि वोटिंग मशीन जिसको हम कहते हैं उसकी तैयारी करनी उसके लिए अलग से trainers होते हैं अगर हमने कोई duty लगाने किसी की कि उसने flying squad में काम करना है यानि उसने शिकायत मिलने पर उसकी inquiry करनी है उनकी training होती है फिर आजकल जो है वी वी पैट एक नया machine जुड़ गया है EVM के साथ में जिसे हम कहते हैं voter verifiable paper audit trail यानि जब मत आता EVM में अपना एक button दबाएगा नीला जिस भी अभिहर्थी को वोट देना चाहता है तो उसका जो sign जिस symbol के आगे वो button दबाएगा वो symbol उस एक कागज की परची पर छप कर के आएगा जो उस machine में उसको visible होगी उसको दिखाई देगी लगभग साथ से 10 second के बीच में उसको देख पाएगा और उसको ये पता चल जाएगा कि हाँ अगर मैंने voting machine में suppose A को vote दिया था तो जो slip छप रही है उस पर A ही symbol छप रहा है तो उसको जनतुष्टी हो जाएगी कि जिसको वोट दे रहा है उसको vote उसका जा रहा है तो उस machine की तैयारी है उसके बारे में लो ये सब चीजें जो हैं वो हमारी step by step चलती है उसके बाद में actually चुनाव की जो प्रक्रिया है वो प्रारंब होती है विश्वस्नियता पर सवाल नहीं उठना चाहिए ऐसी प्रक्रिया रहती है दर्शकों यहाँ पर आपको बताना चाहेंगे कि श्रीमती शालीनी चेतल को ज मैं पिछले लगभग तीन से चार वर्षों से मैं election commission के साथ में जुडी हुई हूँ और election commission जैसे मैंने अब बताया training करा था तो उन training को देने के लिए उन्होंने पूरे देश में लगभग 280 के करीब master trainers का एक data बनाया है उनको train किया गया है तो उन लोगों में से मैं भी एक ह अपने राज्य में भी दी है training तो बहुत अच्छा experience है यह बहुत बहुत बढ़िया अब हम जानते हैं चुनाव आचार सहीता कि जैसे ही चुनाव की बात आती है चुनाव की देट की बात आती है तो एक शब्द अपने आप हमारे जहन में शप्ता से चला जाता है आचार सहीता एक आदर्श आचार सहीता है और यह सभी political parties की देन है हमारे प्रजातंत्र को मेरा ऐसा मानना है क्योंकि इसमें जितनी भी बातें कही गई हैं चाहे वो political parties पर लागू होती हैं चाहे चुनाव लड़ने वाले अभ्यर्थियों पर लागू होती हैं चाहे वो व चार विमर्ष करने उपरांत निर्वाचनायोग के द्वारा निर्धारित की गई हैं और क्योंकि उन्होंने हामी भरी है इस चीज़ को उन्होंने एक्सेप्ट किया है कि हाँ इसको हम फॉलो करेंगे तो इसलिए यह उनकी तरफ से देन है हमारे प्रजातंत्र को आदर्श आदर्शाचार सहीता लागू होती है जैसे कि प्लिटिकल पार्टी जो है वो एक दूसरे के योजनाओं की स्कीम की उनके कारे शैली की तो निंदा कर सकते हैं लेकिन वो किसी भी अभिहर्थी की प्राइवेट लाइफ के ऊपर कोई टिपडियोंने नहीं करनी चाहिए इस तो उन्हें सभी पर्मिशन्स तो लेनी ही चाहिए साथ ही किसी अन्य पार्टी की अभिहर्थी की अगर मीटिंग है या जलूस है या रोड शो चल रहा है तो उसमें कोई दिक्कत भी नहीं करनी चाहिए इसी तरह से वोटर के लिए आदर्शाचार सहीता यह कहता है कि इसी को नहीं बताना चाहिए तो इस तरह की और साथ ही ऑफिशल्स पर अगर हम बात करें तो कोई भी ऑफिशल जो है वो आदर्शाचार सहीता लागू होने के बाद में जैसे आदर्शाचार सहीता जो है जिस दिन चुनाव की घोशना हो जाती है उसे दिन से लागू हो ज आए तो उन से मिलना नहीं चाहिए यहा किसी भी नेता की अभिये की चुनाव में जीतने के संभावनाएं बढ़े इस तरीके से election commission की न केवल credibility बढ़ती है, हमारे निर्वाचन के पूरी प्रक्रिया की credibility बढ़ती है, बलकि जो stakeholders है, चाहे वोटर है, candidate है, उनमें confidence बनता है, कि free and fair election होंगे, निश्पक्ष होंगे चुनाव और अपनी मर्जी से किसी को भी हम मद्दान कर सकते हैं, और न केवल मद्दान कर सकते हैं, बलकि कोई भी अभिहरती चाहे तो, कोई भी वेक्ती चाहे तो अभिहरती बन सकता है, चुनाव लड़ सकता है, बिलकुल बिलकुल सही कहा, कि विश्वसनियता बनी रहे, चुनाव के निश्पक्षता बनी रहे, इसके लिए आप बहुत जाधा दिन रात मेहनत क पूरा election जो है वो सिरफ इसलिए होता है कि मदाता को facilitate किया जाए, उन्हें ये सुविधा प्रदान की जाए, कि वे जिसे चाहें अपनी मर्जी से स्वतंत्र होग करके अपने मद का दान उने कर सकते हैं, मतदान का प्रियोग करते समय मतदाता को न तो किसी का लालच हो किसी भी वस्तु का अत्वा कैश का न वो किसी के दबाव में हो न वो अपनी जाती धर्म संप्रदाए या भाशा के आदार पर अपने से संबंधित लोगों को मतदान करे सिर्फ इसले कि ये मेरे धर्म से या मेरे राज्य से संबंदित है या मेरी जाती से जुड़ा हुआ है तो मतदान का अधिकार मेरे हिसाब से सबसे बड़ा अधिकार है जो मतदाता को है और इस चुनाव में एक और एक चीज जुड़ने जा रही है जिसमें हर एक मद्दाता कोई अधिकार दिया जा रहा है कि अगर उसे लगता है कि कोई भी अभिहर्थी किसी को डरा रहा है धमका रहा है या अपना कोई सामान बांट करके या कैश बांट करके चुनाव की प्रक्रिया को प्रभावित करने का प्रयास कर रहा है तो C.Vigil नाम से एक application बनाई गई है जो play store पर उपलब्द है इसे कोई भी वेक्टि जिसके पास में smartphone है वो इसे download कर सकते हैं और इस C.Vigil के application में दो सुविधा है आप चाहें तो उस वहां का photograph ले सकते हैं और चाहें तो वीडियो बना सकते हैं और दोनों बना करके आप तुरण जैसे उसको upload करेंगे वो सीधा election commission of India के पास में चला जाएगा तो आप न केवल अपने मदान का प्रयोग कर रहे हैं उस अधिकार का प्रयोग कर रहे हैं बलकि आप अभिहर्थी को ये बता रहे हैं कि देखें प्रशासन की नजर तो आप पर रहती है लेकिन अब मदाता की नजर भी आपके उपर है बलकिल सही कहा आपने कि कहीं ना कहीं ये नियंतरन भी स्थापत करने में प्रभावी कदम साबित होगा शालिनी ची जब एक यूवा अठारा वर्ष का हूड़ा है तो बहुत सी बातों के साथ साथ उसके एक चाव सा रहता है कि यह वो मदाता बनने वारा है तो एक नया मदाता अपना पंजिकरन करवाने के लिए क्या करेगी देखिए जितने भी हमारे 18 साल पहली बात यह है कि आप 18 साल के एक जन्वरी जिस वर्ष में मदाता सूची का रिवीजन हो रहा है अगर उस साल में आप एक जन्वरी में आपने कुछ अपने डिटेल देनी है उसमें आपका एक रिलेशन की आपके परिवार के लोगों का नाम कहां पर है जिसे हम यह निर्धारित कर पाएं कि आपका बूत कौन सा बनता है तो इसलिए वो सब चीजें उसमें हम आपको भरनी है मददात्ता को यह सुविधा दी सकता है तो नैशनल वोटर सर्विस पोर्टल है उस पे जा करके वो रिजिस्ट्रेशन अपना कर सकता है वहां पर भी फॉर्म अगर वो भरता है तो वो उसके संबंदित यारों को भेज दिया जाता है इसके अलावा जो हमारा निर्वाचन आयोग है वो यह चाहता है कि मद हैं और साथ ही कॉलेज अंबैसेडर नियुक्त किये गए हैं जो की नए चात्रों को जो अभी अभी 18 वर्ष के हुए हैं या 18 से जादा के हैं लेकिन किसी कारण वर्ष पहले रिजिस्ट्रेशन नहीं कर पाए हैं तो उनको वो रिजिस्ट्रेशन करने में हेल्प करते हैं वो उनका फॉर्म भरवाते हैं संबंदी डॉक्यूमेंट लगाते हैं और फिर उसके बाद में वो भेज देते हैं और सबसे बड़ी सुविधा यह है मेरे जिसके बारे में मैं बताना चाहूंगी कि यदि कोई विद्यार्थी अपने प्रदेश से अपने घर से दूर किसी स्कोर्स के लिए और इतने वर्षों तक रहेगा तो वो उस जगह पर भी अपना पंजीकरन करवा सकता है तो इस तरीके से बहुत से अलग-अलग मोड को इस्तेमाल करके हम प्रयास कर रहे हैं कि जादा से जादा संख्या में 18-19 वर्ष के बच्चे जो हमारे साथ जुड़ इसके अलावा ये सूचना क्योंकि 18 साल का होने पर उन्हें मिले ऐसा अवश्चक नहीं है तो जितने भी सीनियर सेकेंडरी स्कूल हैं उनमें इलेक्टोरल लिटरसी क्लब बनाए गए हैं ये क्लब में जो 17-18 वर्ष के बीच के बच्चे हैं उनको शामिल किया जाता है उन पंजीकरण के बारे में मददाता के रूप में उनके जो अधिकार हैं उन सब के बारे में स्टूडेंट्स को पहले से बताएं और उनमें जोश रहे कि हां हम 18 साल के होते ही अपना पंजीकरण जरूर करवाएंगे बहुत अच्छे से बताया आपने कि सरकार ने बहुत से बिदाएं दे रखी हैं बहुत जरूरत है तो केवल ये कि हमारे युवा अपने मन में इच्छा शक्ति बनाया रखे हैं और जल्द से जल्द अपना पंजिकन करवाएं शालिने ची कई बार ये दिखा जाता है कि मत बन जाता है लेकिन कभी उसमें नाम गलत होता है कभी जो बन लीजे कोई वेक्ति पुरुष है और उसकी रिलेशनशिप में नाम फीमेल के नाम से हो गया है तो यह उनका एड्रेस गलत है और अभी पीछे हमने एक चलाया था जिसमें कि जितने भी ब्लैक और वाइट फोटोस थे हमारी मत दाता सुची में और बहुत पुराने थे तो हमने सभी मत दाताओं से यह रिक्वेस्ट की थे कि आप अपने कलर्ड फोटोग्राफ लगाएं ताकि क्लारिटी हो और पहचानने में आसानी रहे सुविधा रहे मत दान के दिन तो उन सब चीजों की जितनी भी इस तरह की शुद्धी है उसके लिए फॉर्म नंबर आ आप अपना शुद्धी करण करा सकते हैं मत दाता सुची में हाँ लेकिन ये जरूर ध्यान रख लें कि आपका नाम मत दाता सुची में अवश्य है क्योंकि आपके पास में एपिक है जो इलेक्टर फोटो आइडेंटेटी कार्ड है केवल वो है और आप ये मानते हैं कि हैं हिसार के वो ये सुनिषित कर लें कि उनका नाम मत दाता सुची में है क्योंकि अनाम होना पहली कंडिशन है जिसके मा नहां पर हैं, तो 1950 है, कोड लगा लें साथ में, 01662 जैसे हमारा हिसार का कोड है, तो वो कोड अगर आप लगा करके नंबर डायल करते हैं, तो जिला निर्वाचन कार्यालियम में, कॉल सेंटर बनाए गया, कॉंटेक्ट सेंटर बनाए गया है, जिसमें कि आपकी कॉल कर लें, कि उनका नाम मत दाता सुची में है, बिल्कु सही कहा, आपने 1950, एक ऐसा जादवी नंबर, जिससे कि मत संबंदी सभी समस्याओं का हल निकल सकता है, तो यहां पर शालिनीची एक चीज और जाना चाहेंगे, कि जब 2014 में चुना हुए थे, और अब 2019 में चुना होन सबसे बड़ा बदलाव तो यह है, कि एक तो सी विजिल का आप्लिकेशन है, दूसरा 1950 जैसे अभी बताया है, तीसरा हमारा EVM को मैनेज करने का एक सिस्टम है, वो पहले EVM को सिरफ ट्रैक करते थे, अब उसको मैनेज करते हैं, यानि EVM एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन प फिर इसके अलावा जो एक एफिडेविट देते थे, नॉमिनेशन के समय पर अभ्यर थी, जिसमें वो यह बताते थे कि उनके उपर अगर कोई केस है, तो उसमें वो बरी हो गए है, या उनको कन्विक्शन हुआ है, तो कितने समय का हुआ है, अगर केसी अभी पेंडिंग ह है या नहीं है, अब इन सब चीजों को मर्ज करके एक सिंगल एफिडेविट बना दिया गया है, जिसमें उसको यह सारी सूचनाएं देनी है, इसके अलावा परिवरतन यह किया है कि जो नॉमिनेशन करते हैं, वो नामांकन पत्र भरते हैं, उसे संबंदे जितने भी डॉक हैं, वो सारे के सारे वेबसाइट पर अप्लोड होंगे, एक अप्लिकेशन है, उसके माध्यम से वो अप्लोड होंगे, प्लस एक और बहुत बड़ा बदलाव जो मद्दाताओं की सुविधा के लिए किया गया है, वो यह है कि जितने भी कैंडिडेट्स ऐसे हैं, जिनके अपर कोई कन्विक्शन हुआ है, जिनका, या फिर जिनके उपर कोई केसेज चल रहे हैं, उन्होंने तीन बार अख़बारों के माध्यम से अर टीन बार टेलिविजन के माध्यदró, िलेक्टरोनिक मीडिया के माध्यम से उन्होंने इसका पॉब्लिकेशन करना है, पॉब् विस्तार से आप लोगों को बताएंगे और लास्ट बार जब आप तीसरी बार जबा बताएंगे तो वो मद्दान की तित्थी से कुछ थोड़ा ही समय पहले होना चाहिए नामांकन भर दिया आपने उसके बाद में वो तीन बार ही आपने उसको करना है इसका basic objective यह है कि लोगों को पता चले कि जिस अभिहर्थी ने नामांकन पत्र भरा है उसके खिलाफ कितने cases हैं कितने ऐसे cases हैं जिसमें उसे आरोपी माना गया है उसको सिद्ध हुआ आरोप उसके ओपर convict किया गया है और उसको कितने ऐसे cases हैं इसमें कुछ भी सजा हुई थी पहले इससे एक सुविदा होगी मदाता को कि उसके उसे यह जानकारी रहेगी कि वह जिस अभिहर्थी को चुनने जा रहा है वो कहीं अपराधिक छवी का तो नहीं है कहीं वो गलत तरीकों से तो चुनने अपना चुनने जाने का प्रयास नहीं कर रहा है तो एक साफ छवी के लोगों को चुनने का मदाता के पास में option रहेगा और साथ में नोटा का option तो हई है लास्ट बटन जिसमें कि वह अगर किसी भी अभिहर्थी को पसंद नहीं करता है यह भी मदाता का एक तरह से मैं कहूंगी अधिकार ही है कि उन्हें यह अधिकार दिया गया है कि अगर अभिहर्थियों में से किसी भी अभिहर्थी को वोट नहीं देना चाहते हैं तो मशीन का last नीला बटन जो है वो दबा सकते हैं जो कि none of the above होता है यानि उपरोक्त में से किसी भी अभिहर्थी को पसंद नहीं करते हैं शालनी ची चलते चलते हमारे दर्शकों को संदेश सरूप संशित रूप से आप क्या कहना चाहेंगी पहली चीज अनुरोध करना चाहेंगे कि मदाता यह सुनिश्चित कर लें कि उनका नाम मदाता सुची में है नंबर दूसरे पर कि जितने भी ऐसे बच्चे हैं जो 18 में अपने मत का प्रयोग कर सकें तो वे अपना नाम मदाता सुची में रेजिस्टर जरूर कराएं तीसरा जितनी भी महिलाएं हैं चाहे वे अनमेरिड हैं अविवाहित हैं यह विवाहित हैं अगर उनका नाम मदाता सुची में नहीं है तो वे अवश्य अपना नाम पड़ी कम रहती है तो इसलिए अनुरोद करना चाहूंगे सभी महिलाओं से कि वे अपना नाम इसमें जरूर पंजी करन कराएं ना मददाता सुची में और सभी मददाताओं से यह भी अनुरोद करना चाहेंगे कि जब आप अपने मत का प्रयोग करें तो बिलकुल बिना कि किसी दबाव के बिना किसी का पक्ष लिये जाती अब धरम के अधार पर बिना डरे बिना किसी लोब के बिना किसी लालच के करें क्योंकि जब आप मत का प्रयोग इस तरीके से करेंगे तो यह आप सुनिश्चित करेंगे कि आप जिसनेता का चुनाव कर रहे हैं तो आपके यहाँ जन्तंत्र परिपक्व हो चुका है जणी जमा चुका है और अगर हम इसकी सफलता की बात करें तो इसकी सफलता निर्भर करती है आप पर और हम पर कि हम एक मत्ताता के रूप में अपने जम्मेदारी को कितना इमानदारी से निभाते हैं उत दो इसकी सफलता के बाते हैं